नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Stocks News by RB पे। तो ध्यान रखिएगा, फाइनली बहुत बढ़िया गुड न्यूज़ आ गई है और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है कल के दिन, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और ये एक नहीं सारे STOCKS के लिए वैलिड होने वाली है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप ये मान के चलिए कि TATA POWER के लिए वैलिड होने वाली है, टाटा मोटर्स के लिए, किसी पूरे निफ्टी फिफ्टी के लिए, निफ्टी बैंक, सबके लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ लेके आए हैं। लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर चैनल पर नए हो तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए निफ्टी आज प्रेशर में था, ऑब्वियसली प्रॉफिट बुकिंग आती है कभी कभी मार्केट के अंदर, ऑब्वियसली आती रहेगी, आने वाले दिनों में भी आएगी, बट कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ये भी याद रखिएगा। पॉजिटिव खबर कहाँ से आई है? इन्फ्लेशन का डेटा है एक्चुअली में, और इन्फ्लेशन का डेटा बहुत ही सही आया है एक्चुअली में इंडिया के हिसाब से, क्योंकि इंडिया एक्सपेक्ट कर रहा है कि इन्फ्लेशन धीरे धीरे कम हो, और वो हुई भी है। 4.87 आई है, एक्सपेक्टेड थी 4.8, बट फिर भी अच्छी खासी पिछले महीने 5.02 थी, तो वहाँ से 0.15 कम हुई है। और साथ ही साथ देखिए मेन जो है आपकी फ्यूल और लाइट की कॉस्ट कम हुई है, वेजिटेबल्स की कॉस्ट कम हो गई है, आपकी हाउसिंग की कॉस्ट कम हो गई है, आपकी क्लोथिंग की भी हो गई है, रोटी पकड़ा कपड़ा और मकान, इनकी कॉस्ट एक्चुअली में कम हो गई है। पल्सेस और फूड में थोड़ी सी इन्फ्लेशन बढ़ी है, पर वो भी ज़्यादा नहीं है, ओवरऑल इन्फ्लेशन कम हो गया है, तो इससे पॉजिटिव इंपैक्ट कल के दिन आएगा। और वो देखिए TATA POWER में भी ऑब्वियसली पॉजिटिव इंपैक्ट आ सकता है। बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन है, पर न्यूज़ बहुत अच्छी है इसलिए आपको बताई थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा।